एक तरफ जहां यमन के हूदी ने इसराइल के तेल अविव में ट्रोन अटेक करके नितनियाहू को बड़ा दर्द देने का काम किया है वहीं दूसरी तरफ लेबनान का हिजगुला इसराइल के लिए एक ऐसा नासूर बन गया है जिसका घाव दिन बादिन बढ़ता ही जा रहा है और वो समूचे उत्री इसराइल को अपनी चपेट में ले रहा है हिजगुला के हमलों ने उत्री इसराइल को एक वीरान खंडर में तबदील कर दिया है और पूरे 24 घंटे criticize के ड्रोन इस इलाके में मनरा रहे हैं और जैसे ही इसराइली सेना इस इस इलाके में कोई हलचल करती हुई दिखाई देती है वैसे ही हिजगुला के ये ड्रोन उसके उपर आग बरसाने लगते हैं और इन हमलों के बीच एक बार फिर से हिजबुला ने उत्री इसराइल को दहला कर रख दिया है हिजबुला ने सिलसलेवार तरीके से इसराइल की कई सैने चौकियों पर बंबारी की है हिजबुला का कहना है कि उसने 18 जुलाई को 2 बच कर 44 मिनट पर खादाब यरीन साइट पर IDF द्वारा हाल ही में लगाए गए जासू सी उपकरनों को निशाना बनाया गया और इसके ठीक बाद मेतूला सैटलमेंट पर भी IDF के कई जासू सी उपकरनों को उड़ा दिया गया यहाँ पर हिजबुला ने गाइडेड मिसाइल से एक बड़ा हमला किया है जो सीधे IDF के बेस पर जाकर लगी और इस हमले के बाद चार बच कर दो मिनट के आसपास हिजबुला ने बिरकत रिशा और अलराहेब सैन्ने चोकियों पर बुरकन रोकेट की जड़ी लगा दी जिसकी वज़ा से इन दोनों ही चोकियों पर आग लग गई इन हमलों के बीच हिजबुला का ये भी दावा है कि उसने कफार चौबा हिल्स और रोईसत अल आलाम साइट पर रोकेटों से हमला किया है साथ ही हदा ब्यारीन साइट पर एक एंटी टैंक मिसाइल से मेरकावा टैंक को भी उड़ा दिया लेकिन इन हमलों के बीच इसराइल को सबसे बड़ा जटका फाइलाउन बेस पर लगा जहां पर अभी तक हिजबुला ने हमला नहीं किया था लेकिन इस बार हिजबुला ने ड्रोन का एक पूरा जट था इस बेस पर दाग दिया जिसकी वज़ा से फाइलाउन बेस पर आईडियाफ को भारी नुकसान हुआ है आपको बता दे कि फाइलाउन बेस पर आईडियाफ की 210 वी ब्रिगेड का हैड़क्वाटर और वेरहाउस है हिजबुला का कहना है कि फाइलाउन बेस पर आईडियाफ ने पोजिशन ले रखी थी और यहाँ पर कई अधिकारी और सैनिक भी तैनाद थे हाला कि इस हमले में आईडियाफ को कितना नुकसान हुआ है इस बात का कोई खुलासा नहीं हुआ है लेकिन हिजबुला ने ये जरूर कहा है कि उसके इस हमले ने अपने टार्गेट को हासल किया है और इस हमले के बाद हिजबुला ने अलमजर साइट पर भी गुरकन रॉकेट से सीधा हमला किया और जैसे ही ये हमला हुआ इसके ठीक बात यारा सैटलमेंट में आईडियाफ द्वारा बनाए गए वेस्टन ब्रिगेट के नए हैड़कोर्टर पर भी हिजबुला ने काई ड्रोन अटेक किये हिजबुला का दावा है कि उसने इस हमले में इसराइली पोजीशन और अधिकारियों को निशाना बनाया वही इन हमलों को लेकर इसराइली मीडिया का कहना है कि रोश पीना और हाजोर हगलीलित सेटलमेंट पर दो हवाई टारगेट्स को एर डिफेंस सिस्टम इंटरसेप नहीं कर पाया जिसकी वज़ा से मेतुला समेथ इन इलाकों में आग लग गई है